हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। तो चलिए आज बना लेते हैं यूपी का बहुत ही फ़ेमस Chura Matar, क्योंकि ठंड का सीज़न है और हरी जो मटर होती है बहुत ही ईजिली अवेलेबल हो जाती है। तो चलिए झटपट से इसे बना लेते हैं, खाने में ये बहुत ही अच्छी लगती है। तो इसे बनाने के लिए हमने सबसे पहले ले लेना है एक बड़ा चम्मच जीरा, साथ में ले लेना है काली मिर्च, इलायची और काली इलायची को। तो बस हमें करना क्या है, ले लेना है एक कढ़ाई और इन सभी को हमें एकदम स्लो आंच पर हल्के से भून लेना है, ताकि क्योंकि भुनने के बाद ना इसमें बहुत ही अच्छी सी खुशबू आ जाती है। तकरीबन हमें इसे एक से दो मिनट तक भून लेना है स्लो आंच पर। जब आप देखें कि इसमें से हाँ, धुआँ निकलने लगा है और इसमें बहुत ही अच्छी सी स्मेल आने लगी है तो गैस के फ्लेम को आप बंद कर दीजिए और इसे हमें बारीक सा पीस लेना है बिना पानी डाले। इसका हमें पाउडर बना लेना है। इसे स्लो आंच पर ही भुनिएगा वरना ये जल भी सकता है। तो स्लो आंच पर ही अच्छे से भुन भी जाएगा और इसमें अच्छे से स्मेल भी आ जाएगी। और इसके साथ में हमें यहाँ पर ले लेना है आठ से दस हरी मिर्च को। तो मिर्च आप अपने तीखे के अनुसार ले सकते हो, कितना तीखा आपको चाहिए। अदरक के टुकड़ों को ले लेना है और लहसुन को ले लेना है और इसे हमें इस तरीके से दरबरा सा पीस लेना है। तो अगेन आप मिर्ची अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लेना। और जो मसालों को हमने रोस्ट किया हुआ है उसे हमें अच्छी तरीके से बारीक सा पीस लेना है। और इसके साथ में हमने यहाँ पर ले लिया है एक बड़ा कटोरी हरी मटर को। तो मटर को धोकर आप साफ़ कर लीजिए और एक कढ़ाई को ले लीजिए, उसमें ऐड कर दीजिए एक बड़ा चम्मच तेल और साथ में ऐड कर लीजिएगा आप घी, देसी घी। सबसे पहले हमने जो बारीक पेस्ट बनाया हुआ है अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का, उसको हमने अपने तेल में डाल देना है और तकरीबन एक मिनट तक इसे हाई फ्लेम पर ही इस तरीके से फ्राई कर लेना है, चला लेना है। जब ये अच्छे से मतलब चल रहा एक मिनट हो जाए, इनका जो कच्चापन होता है वो ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद हमने इसमें ऐड कर देना है अपनी हरी मटर को। तो इन्हें हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, बस एक से दो मिनट काफ़ी है। अब इसमें हमने ऐड कर देना है अपनी हरी मटर को और इन्हें अच्छी तरीके से वापस से मिक्स कर देना है, मिला देना है। तो हमने बार बार मटर को चलाते भी रहना है ताकि वो कढ़ाई में चिपक ना जाए। इसे हमें सॉफ्ट होने तक पका लेना है। और इसके साथ में हमने यहाँ पर ले लिया है एक बड़ा कटोरी पोहे को, जिसको कि हम धान का चूड़ा भी कहते हैं, क्योंकि ठंड का सीज़न है तो ये धान का जो चूड़ा होता है वो फ्रेश फ्रेश होता है, नया धान का चूड़ा तो बहुत ही मीठा खाने में लगता है। तो उसे भी हमने ले लेना है, उसे हमने धो देना है, एक झरने में उसे हमने धो देना है। और साथ में हमने मटर में हमने मिला देना है एक चम्मच नमक। तो अगेन आप नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। तो नमक डालने के बाद फ्रेंड्स ये जल्दी से ही ये मतलब सॉफ्ट होना चालू हो जाएगा। तो इसे बराबर चलाते भी रहना है हमें ताकि ये इतने से चिपके ना। और पोहे को हमने क्या करना है कि एक झरने में ही धोना है डायरेक्ट नल के पानी से, ताकि जो उसका पानी वो नीचे से निकलता रहे। आप देख रहे हैं मैंने जिसको झरना इसके लिए यूज़ किया हुआ है। अगर हम इसको झरना नहीं यूज़ करेंगे तो ये गीला हो जाएगा। तो बस ऐसे करके हमने इसको साइड में रखना है ताकि जो उसका पानी वो पूरा निकल जाए। अब हमारा जो हरी मटर है वो सॉफ्ट हो चुकी है, तो अब हमने हम इसमें ऐड कर देंगे अपने चूड़े को। चूड़े को हमने बहुत देर तक पानी में नहीं रखना है। जब हम देखेंगे कि हमारा जो मटर है वो सॉफ्ट होने लगा है तभी हमें अपने चूड़े को धोना है ताकि वो मतलब बहुत ज़्यादा गीला ना हो जाए।
गीला होने पर ना हमारा जो चूड़ा है ना चिपका चिपका सा लगेगा और गीला नहीं होगा तो वो मतलब उसके एक एक दाने अलग अलग रहेंगे तो खाने में और भी अच्छा लगेगा। तो बस चूड़े को डालने के बाद हमें वापस इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर देना है ताकि पूरा जो चूड़ा है वो तेल और मटर में ऑब्जर्व हो जाए। दोनों को अच्छी तरीके से हमें मिक्स कर देना है और इसी तरीके से हमें चलाते रहना है। आप चाहे तो गैस की फ्लेम को थोड़ा सा स्लो भी रख सकती हैं। जब ये अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए तब आपकी गैस की फ्लेम को हाई आप कर सकती हैं, क्योंकि हाई फ्लेम पर क्या होगा कि जो चूड़ा है वो ना कढ़ाई में चिपक जाएगा। से चार मिनट हम इसे यूँ ही पका लेंगे। जब तीन से चार मिनट हो जाएगा तब इसमें हम ऐड कर देंगे जो हमने मसालों को रोस्ट किया हुआ था, उसको जिसका हमने पाउडर बनाया हुआ था उससे हम इसमें डाल देंगे और वापस इसे हम चला लेंगे, वापस इसे हम पकाएँगे ताकि इन मसालों की खुशबू भी हमारे चूड़ा मटर में अच्छी तरीके से आ जाए। जब ये अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएँगे ना फ्रेंड्स, तो इसमें बहुत ही अच्छी सी खुशबू आने लग जाएगी। और अब इसमें हमें डाल देना है एक चम्मच बड़ा देसी घी, जिससे कि जो इसका टेस्ट है ना फ्रेंड्स और भी बढ़ जाता है। और Chura Matar में तो देसी घी ज़रूरी होता ही डालना, क्योंकि इससे ही इसका टेस्ट बढ़ता है। तो घी डालने के बाद वापस से हमें अच्छी तरीके से इसे चला लेना है, अच्छे से इसे पका लेना है। उसके बाद जब ये अच्छे से पक जाएगा, मतलब दो से तीन मिनट इसे हमें घी के साथ भी मिला देना है, तब अपनी गैस की फ्लेम को बंद कर देना है। तो एक चूड़े मटर को बनाने के लिए आपको मुश्किल से 10 से 15 मिनट ही लगेंगे, बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाता है। जब ये बन के तैयार हो जाए तो इस पर हम छिड़क देंगे हरी बारीक कटी हुई धनिया को, जिसमें कि इसमें और भी अच्छी सी खुशबू आने लगेगा। तो बस 10 से 15 मिनट में बन जाने वाला है आपका ये बहुत ही हेल्दी सा स्नैक्स है। जब भी आपको मन करे खाने का आप इसे बनाइए, और ठंड में तो इसे आप ज़रूर से ज़रूर बनाइए, क्योंकि जो हरी मटर होती है ठंड में ही मीठी मीठी सी लगती है और बहुत ही अच्छी लगती है। और साथ में जो ठंड में हमारा चूड़ा भी आता है फ्रेश नया चूड़ा, वो भी बहुत ही मीठा होता है खाने में। तो आप इसे बनाइए, अपने घर वालों को खिलाइए, सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। बच्चों को आप इसे लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं, बहुत ही हेल्दी ऑप्शन है बच्चों को देने के लिए। तो बस आप भी मेरे मेथड से इसे बनाइए, और अगर आपको ये पसंद आएगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, लाइक और कमेंट भी ज़रूर से ज़रूर करिएगा। फ्रेंड्स, तो मेरे चैनल पर और भी बहुत सारी वीडियोज़ है खाने की, बहुत ही अच्छी अच्छी, तो प्लीज़ आप उसे भी विजिट करिएगा और मेरे चैनल को सपोर्ट करिएगा। प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर करिएगा। Thanks for watching.